Hello and welcome guys, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है movies Universe में। आज मैं आपके लिए लाया हूं कुछ ऐसी upcoming web series जो जल्दी आपको देखने मिलने वाली है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं।
बताना बताना बता भाई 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 मेरा भाई बताना मेरा
तू सुन के क्या करेगा यार? तू क्या करेगा? अच्छा अच्छा।
नंबर टेन पर है good bad girl. Web series के क्रिएटर है विकास बहल और चैताली परमार। बात करूँ स्टोरी की तो स्टोरी है बुलबुल की। अब आप सोचिए अगर किसी बच्चे को पता ही ना हो कि उसे कब सच बोलना है और कब झूठ, तो प्रॉब्लम तो बढ़ ही जाएगी ना। तो ऐसी ही है बुलबुल की भी कहानी, जो बचपन की इस आदत से इंस्पायर होके वो झूठ बोलने में माहिर हो जाती है। और कहानी में ट्विस्ट तो तब आता है जब वो एक लॉयर बन जाती है। तो इसके आगे की कहानी के लिए आपको चौदह अक्टूबर का इंतजार करना होगा और ये web series सोनी लिव पे आपको देखने मिलेगी। नंबर नाइन पर है ट्रिपलिंग। आप सभी ने कभी ना कभी रोड ट्रिप के बारे में तो सोचा ही होगा, बट अगर आपको अपने अतरंगी भाई बहनों के साथ रोड ट्रिप करनी पड़े तो आप सोच ही सकते हैं कि किस किस तरह के आपको फन देखने मिलेंगे। ऐसी ही है ये भी web series, जहां तीन भाई बहन एक रोड ट्रिप के लिए निकल जाते हैं, वो भी बिना किसी डेस्टिनेशन की परवाह किए बिना।
तशरीफ लाइए।
कहाँ से?
बैठ जाइए बोल रहे हैं।
ए यार ये हमेशा रायता फैलाता है। मैंने
What are you doing?
Escaping God वो जेल जाता रहता है उसको प्रैक्टिस।
अरे पर चितवन।
सीरीज में मुझे अमोल पारासर का रोल काफी पसंद आया है, जो सीरीज को काफी मजेदार बनाता है। और दोस्तों इस web series को आप जरूर देख लेना, क्योंकि इसका तीसरा सीजन जी फाइव पे 21 अक्टूबर को रिलीज होने वाला है। आगे बढ़ते हैं नंबर एट की तरफ, जो है क्लास। सीरीज को स्पेनिश सीरीज इलीट से अडेप्ट किया गया है, जिसमें आपको काफी सारा ड्रामा और सस्पेंस देखने मिलेगा। सीरीज को डायरेक्ट किया है आशिम आलूवालिया ने और सीरीज में काफी सारा ग्लैमर और एडल्ट सीन आपको देखने मिलने वाले हैं।
Money talk, that money green, want money, got money dreams, my money.
और क्या-क्या होता है इस सीरीज में उसके लिए आपको ये सीरीज का इंतजार करना पड़ेगा, बट सीरीज काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। लिस्ट की नेक्स्ट सीरीज है scoop. सीरीज को डायरेक्ट किया है हंसल मेहता ने और सीरीज के लीड में आपको देखने मिलेगी करिश्मा तन्ना। सीरीज की स्टोरी है कि जब एक एम्बिशियस जर्नलिस्ट पर मर्डर का आरोप लगता है तो उसे किस किस तरह की सिचुएशन का सामना करना पड़ता है और क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, यही सीरीज में आपको देखने मिलेगा।
प्रॉब्लम ये है कि either you break the story or the story breaks you.
Series inspire है जिग्ना वोरा की लिखी book behind bars in Byculla my days in prisons पे। लिस्ट की अगली सीरीज जो है वो है ताज़ा खबर। इस सीरीज का इंतजार काफी लोग कर रहे हैं, खास करके भुवन बाम के फैंस।
हाँ। ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
ये सीरीज एक ड्रामा सीरीज है जिसमें आपको काफी सारी कॉमेडी भी देखने मिलेगी। सीरीज में आपको भुवन बाम के अलावा देखने मिलेगी मुन्ना भैया की स्वीटी। और सीरीज का प्लॉट है कि मुंबई के वसंत गावड़े को कुछ जादुई शक्तियां मिलती है, फिर उसकी लाइफ में क्या-क्या होता है, इन्हीं सारी चीजों को web series में दिखाया गया है। सीरीज को जल्द ही डिज्नी प्लस hotstar पर रिलीज किया जाएगा। नंबर पाँच पे जो सीरीज है वो है लुटेरे। सीरीज को डिज्नी प्लस hotstar पे रिलीज किया जाना है और सीरीज को प्रोड्यूस किया है शैलेश आर सिंह ने और इसे डायरेक्ट किया है हंसल एंड जय मेहता ने। इस सीरीज में आपको देखने मिलेंगे रजत कपूर, दीपक तिजोरी, चंदन रॉय सन्याल और काफी सारे एक्टर्स। web series में दिखाया गया है कि किस तरह कुछ लुटेरे एक शिप को लूटने की कोशिश करते हैं और शिप लूटने के दौरान क्या-क्या होता है, यही इस web series में आपको देखने मिलेगा।
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
और सीरीज शायद तक आपको दिसंबर तक देखने मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं नंबर चार की ओर, जो है soup. सीरीज में आपको मेन लीड में देखने मिलेंगे मनोज बाजपेयी, कोंकणा सेन शर्मा, नसीर और सयाजी शिंदे।
ये हुई ना बात।
सीरीज एक क्राइम ड्रामा है जिसे netflix पे रिलीज किया जाएगा। सीरीज का प्लॉट ट्रू स्टोरी पे बेस है और स्टोरी है स्वाति की, जिसका सपना है एक रेस्टोरेंट खोलने का और उसका हस्बैंड उसमें उसकी कोई हेल्प नहीं करना चाहता। और जब वो रेस्टोरेंट खोलती है तो क्या क्या होता है यही web series में आपको देखने मिलेगा। लिस्ट की नेक्स्ट सीरीज है राणा नायडू। सीरीज की लीड में आपको देखने मिलने वाले हैं राणा दग्गुबाती, वेंकटेश, आशीष विद्यार्थी जी, सुरीन चावला और काफी सारे एक्टर्स। सीरीज एक क्राइम ड्रामा है जिसमें काफी सारा एक्शन आपको देखने मिलेगा। और बात करें स्टोरी की तो स्टोरी है राणा की, जो एक कॉप है और जिसे काफी डिफिकल्ट केस मिलता है और वो किसी भी हाल में इस केस को सॉल्व करना चाहता है। तो इस web series को आप डेफिनेटली देखना क्योंकि इसमें काफी सारा एक्शन, थ्रिलर और सस्पेंस आपको देखने मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नंबर टू की ओर, जो है cat. इस web series की लीड में आपको देखने मिलेंगे रणदीप हुड्डा। बात करें सीरीज के प्लॉट की तो स्टोरी है एक अंडरकवर एजेंट की जो इंडियन इंटेलिजेंस के लिए ड्रग कार्टेल का पता लगाता है और सीरीज की स्टोरी सेट है पंजाब में। web series काफी बढ़िया होने वाली है क्योंकि इसमें एक्शन, सस्पेंस, थ्रिलर बहुत सारा है
मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है।
और ये web series जल्दी आपको netflix पे देखने मिलेगी। इसी के साथ हम पहुंच गए नंबर वन की सीरीज पर, जो है guns and gulaabs. Web series की स्टोरी एक सच्ची घटना पर है और ये एक क्राइम थ्रिलर सीरीज है जिसे बनाया है राजन डीके ने। सीरीज सेट है नाइन्टीज के समय में, जहां कैसे कुछ आम लोग गैंगस्टर बन जाते हैं और इलीगल एक्टिविटीज को अंजाम देते हैं। यही सीरीज में आपको देखने मिलेगा। और I hope दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा
क्या बढ़िया था गुरु।
और ये सारी की सारी इस web series 2022 में रिलीज हो सकती है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट में बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।